मैं यह दिखाना चाहती थी कि यह हमारा हल्दी का प्लांट है और इसमें यह देखे मुझे नहीं मालूम कि मैं भी पहली बार देख रही हूं यह देखे कितना ब्यूटिफुल है oh my god lovely cutie तो यह मैंने पहली बार देखा, पहली बार experience किया और हमेश्म हल्दी हो जाती है, उत्करश लगा देते हैं जब भी हल्दी आती है घर में तो यह काथ गंट जो है, हमारे गंबलों में जरूर से उत्करश जी मादा देते हैं और यह वन ये और ओल्ड प्लांट हो गया है उर जो लोग इसकी जानकारी रखते हैं, वो पहचान जाएंगे कि ये क्या है, हमें तो बस क्यूट लग रहा है, वसन भी बहुत प्यारा सा हुआ है, और हमने जो नारियर लगाया था, वो देखे कितना बड़ा हो गया है, अभी तक ये इसी घड़े में लगा हुआ है, अभी छ चैनल दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है, और जो नहीं सब्सक्राइबर हैं, उनका हर्दिक अभी नंदन है, दोस्तों, अभी बज रहे हैं रात के 10, मैं अपना कुछ काम कर रहे थी, निपता रहे थी, और मैंने साथ में ना कॉमेंट्स भी देखती हूँ, कॉमेंट्स चेक करती हूँ, कि किसी ने मुझ से कुछ पूछा तो नहीं है, और से रिप्लाइ भी कर देती हूँ, इंस्टाग्राम पर भी इसी समय में मतब समय देती हूँ, इसी समय सारा सब कुछ रिप्लाइ वगरा करती हूँ, और कई सारे लोग इस टाइम पर ऑनलाइ पोच्छा है और जरूर से मैं आज के व्लॉग में आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ साथ में हमारी थोड़ी बहुत शाम की कुछ-कुछ एक्टिविटीज हैं वो बता दूगी उतकर्ष सो चुके हैं क्योंकि कल जो है अर्ली मॉर्णिंग उटना है स्कूल जाना है और इनका रिजल्ट भी आ गया है जो के बहुत निराशा जनक रहा है उतकर्ष का थर्ड रैंक लगा है दोस्तों क्लास में बहुत जादा मुझे बहुत हर्ट हुआ और मैं इसका दोश अपने सिर्पः ही लेना चाहती हूँ क्योंकि बच्चा तो अपनी तरफ से मैनत करी रहा था मेरे मेरे मोबाइल का खराब होना ना मेरे लिए बहुत बड़ा लॉस है उसमें मेरे इतने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे और वो रिकावर नहीं हो पारा है मोबाइल डारेक्ट इग्डम डेड हो गया एक तो मेरी वीडियो अच्छी नहीं बन पा रही है इस नहीं मोबाइल से लेकिन फिर भी चलो ठीक है वीडियो तो काम चलाओ हो जाएंगी बट वो कुछ मिल जाता नो उसका डाटा वगरा तो मैं सवाकिलो लड़ू चड़ा दूँगी इतने इंपोर्टेंट उसमें डॉक्यूमेंट है उतकरश का सारा वर्क उसमें आया था और होता है आपके पास सेव है फाइल तो आप जादा ध्यान नहीं देते हो इधर उदर तो मुझसे यही गलती हो गई हमेशा उसी में रहता है हमेशा मैं उसी से पढ़ाती थी सारा सब कुछ एक बार अच्छे से रिवाइस करा देती थी बट इस बार जो है 15-20 दिन पहले ही मेरा मुबाइल धराशाई हो गया और मैडम एक बार ही वर्क भेजती है अगर उनको बापस से बोलो तो उनको खुद भी यान नहीं रहता कि क्या क्या भेजना तो इस बार का रिजल्ट इसका जो है थर्ड रेंट 95% के साथ लगा है और जो फस्ट आया है बच्चा वो 98% से आया है उतकर फस्ट से सीधे थर्ड पे आ गए हैं ये मेरे लिए सबसे ज़ादा शौकिंग था हलाकि मुझे लग तो रहा था कि जिसे साबसे बच्चा चीज आके भी नहीं कर पा रही थी मैं बोलती थी कि बिटा तुमने लिख लिया पढ़ लिया तुम कहता था हां तो वो अभी मेरे साथ ब्लाव में नहीं है सो रहा है अदर्वाइस काफी निराश हो भी हुआ मैं भी हुई बट इस सो के उसके एक और टर्म पीए टू के जो है आ बेडम भेजिंगी वो मैं उसको नोट कर आऊंगी प्रस में उसका प्रिंट निकल वालूंगी अगी कुछ भी किसी भी तरह से यह मेरी वज़े से बच्चे का लॉस नहीं होना चाहिए सो यही फीका-फीका साज का व्लॉग है 95% हमारे लिए तो बड़े हैं मैं तो कभी नहीं लाई 95 लेकिन बच्चा जिस हिसाब से लाता है 99, 98 उसे साब से 95 ओविसली कम है प्लस क्लास के बच्चे एक दूसरी को जो चिड़ाते हैं चलो ठीक है कुछ नो बच्च तो देगो म करना पड़ेगा आगे कम तो आगे हाला कि मैंने इसको यह नहीं जताया है कि काम आगे तो आगे मैं उससे बोला है कि जो चीज छूट गई है उस चीज को तुम इंप्रूब कर लो और फिर से प्रैक्टिस करो फिर से लग जाओ तो आप लोग अपना आशरवात देते रहि तो सोचा तो था दिन में व्लॉग बनाने का लेकिन थोड़ा सा अपसेट था वो तो मैं इसको नहीं छेड़ा और वैसे भी अब मैं चाहती हो व्लॉगिंग से जादा अपनी पढ़ाई पे ध्यान दे और मैं भी कोशिश करूँगे कि पूरा-पूरा आटेंशन दूँ एक्चुली मैं ना उसके टर्मस इतने अलग-अलग हो गए ना कि वो मेरी पल्ले नहीं पढ़ते हैं मैं हिंदी मीडियम से पढ़ी लुकी और हमारे टाइम पे इतना टॉफ स्लेवर्स नहीं होता था इन लोगों के टाइम पर तो बाबरे क्या-क्या पैटर्न्स है मैं तो घबड़ा गई मैंने गए यह क्या तरीका है अरे मल्टिप्लाई ऐसे करना है कर दो लेकिन इसको स्टेप बाइस सिखाया गया है और अगर एक भी स्टेप अच्छे मिस कर देते हैं तो उनके मार्मस कर जाते हैं तो इसको यहीं कन्फ्यूजन हो गया था क्योंकि क्या होता है ना कॉपी में इतना स्पेस दिया होता है कुछ खंड वगरत इसने काउंट करके देखा की वो तो नॉर्मल वाले का है तो उसने नॉर्मल तरीके से कर दिया बट नॉर्मल नहीं करना था कुछ इस तरह था तो इसके जो मार्क्स करते हैं कुछ इसके कन्फ्यूजन की ऐसा लगता है ना कि फर्स्ट से सीधे थर्ड पे आ गया और अब थर्ड से कहीं जादा धराशाई ना हो जाए तो कुछ ना कुछ तो मुझे देखो करने ही पड़ेगा तो जादा बखबख नहीं करती हूँ एक छोटा सब्डेट आप लोगों के साथ शेयर कर रहे थी और दवा का नाम दे देती हूँ इस दवा को जो है आप लोग छोटे बच्चों को दो ड्रॉप से जादा नहीं दीजेगा बड़े लोग चार से पांच ड्रॉप ले सकते हैं दिन में तीन से चार बार आप इसको ले सकते हैं अज़र आपको बहुत जादा हैवी वाउमेटिंग या लूस मोशन हो रहे हूँ इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है आप लोग इसे अपने घर में रखे क्योंकि अक्सर पूट पॉजनिंग हो जाती है अक्सर कहीं नही जाता है तो यह हमारे फ्रेज में रहना चाहिए इनकी शेल्फ लाइप भी जादा लंबी होती है तो डरने की बात नहीं है ठीके दोस्तों यह वो दवा दोस्तों आप लोग थोड़ा नाम देख लीजे मैं काफी जूम करके दिखा रही हूँ यह लूज मोशन की है और स्क 100 पावर की है और दोनों के नाम आप लोग नोट कर लीजे और यह मेडिसन सबी जगह मिलती है बहुत इफेक्टिव है आप बच्चों को भी दे सकते हैं ठीक है तो यही मैं अपने घर में रखती हूँ और फ्रेज में स्टोर करके रखती हूँ और किसी को देने से पहले 5- निकाल देते हैं ताकि यह नौरमल हो जाए यह नौर्मल वाटर में जब हम हम इसकी ड्रॉप्स डालते हैं तो वैसे जी सका टेंपरेचर नौर्मल हो जाता है और फ्रेज में रखने से इसके टेंपरेचर में कोई प्रोब्लम नहीं आती है हीटिंग वाले प्लेसस पे इन मिलूंगी अपने नेक्स वीडियो में और जाने से पहले वही रिक्वेस्ट करूंगी कि अपना धेर सारा प्यार और आश्रवाद दीजे दोस्तों बहुत ज़रूरत है बहुत जादा हर मामले में ज़रूरत है बाद में बताऊंगी तो अपना ख्याल रखिएगा और कॉमें करना मत बूलिएगा और मैं तो भूली नहीं मिलास में क्या बोलती हूं गुड़ नाइट